कि दोस्तों एक वाफिश से आप सब्सक्राइब स्वागत है अमारे चैनल राजिन शर्माटिस में आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कुछ और नए बाकियों को शोर्ट हैंड में किस पकार से लिखेंगे इसके बारे में बताने जा रहे हैं तो कृपया इस वीडियो को तो सबसे बला हमारे वाखिय हम और वह अक्सर इकटे ही बैठकर खाना खाते थे हम लाइन के ऊपर और वह अक्सर इस तरह बनाएंगे इकटे लाइन पर ही बैठकर इस तरह बनाएंगे बैठकर खाना खाते थे हम और वह अक्सर इकट्थे ही बैठकर खाना खाते थे दूसरा वाक्य हमारा खाना खाते बक्त इधार उधार न देखना चाहिए खाना ऐसे बनाएंगे खाते बक्त लाइन पे इधर ऐसे वराएंगे उधर न देखना देखना चाहिए खाना काते बग पेधा उधर न देखना चाहिए तीसरा बाग के अमारा ऐसा करने से ध्यान दूसरी जगे चला जाता है और अक्सर भूके ही उठना पड़ता है ऐसा लाइन पर करने से लाइन पे ध्यान दूसरी जगह चला जाता है और अक्सर भूके इसको काटके भूकर को यहां लगाएंगे देश करूप में और गोखे की मातरा regional दूसरी गंदू की रूप में दाइन सरब भूके की उठनाङ्ञा इसे बना देगे उठना पड़ता है पड़ता और इसी में है योग्य पड़ता है ऐसा करने से ध्यान दूसरी जगे चला जाता है और अक्सर भूके ही उठना पड़ता है तीसरा बाक्य हमारा सुबह खुली हवा में घुना स्वास्ति वे लिए अच्छा है सुबह सब्चने इस तरह से खुली ऐसे बना देंगे लेकी मात्रा को यहां लगा देंगे तीसे स्थान पर खुली हवा स्वारी ह और इह वा में घुना स्वास्ति लाहिंच उपर के और यह लिए दोनों एकी में आएंगे के लिए अच्छा है सुबह खुली हवा में घुमना स्वास्ति के लिए अच्छा है चोथा बाके इससे तन तथा मन दोनों स्वास्ति रहते हैं और सरीर में नई उजा का संचार होता है इससे लाइन के उपर तन ता और ये ना तथा मन दोनों स्वर्स्थ रहते रहते हैं और सरीर में नई उजा का संचार होता है इससे तन तथा मन दोनों स्वर्स्थ रहते हैं और सरीर में नई उजा का संचार होता है इस प्रकार स्वर्स्थ सरीर में ही स्वर्स्थ मस्थ रहता है मस्तिस्क रहता है इस प्रकार स्वर्स्थ सरीर में ही स्वर्स्थ मस्तिस्क रहता है तो यह थे हमारे कुछ बार के दोस्तों उम्मीद है आपको मारा वीडियो प्रसंद आया होगा इसी प्रकार से हम आपके लिए और भी आगे अच्छे वीडियो लेकर आते रहेंगे तब तक के लिए जै हिल जै वारत